प्रिश पराद्ब की परिवार के खिलाफ आपको बताते चले कि तेश परताप याद आधो की पार्टी है चातर जनसकती परीशत चात्र जनसक्ती परिशत की ओर से तारापूर विधान सभा सीट पर निर्दलिय उमिदवार को समर्थन देने की बात कही जा रही है जिससे RJD के अंदर हंगामा मचा हुआ है तेजपरताप यादब के इस कदम से लालू के छोटे लाल तेजस्वी यादब को बड़ा जटका लग सकता है इस बगावत से RJD के निताओं के अंदर एक डर सा बना हुआ है RJD के उमिदवार की हार की लेकिन तेश परताप यादब के इस कदम से सत्ता पक्ष के नेता काफी गदगद है और इस कदम को एप्रिसियेट कर रहे हैं दानश रिजवान है हिंदुस्तानी अवा मूचा के प्रवक्ता उनका बयान सामने आया है दानश रिजवान ने कहा है कि अगर तेश परताप यादब किसी को समर्थन कर रहे हैं उनकी पार्टी किसी को समर्थन दे रहा है तो आरजडी के पेट में दर्द क्यों हो रहा है वैसे भी उन्हें पार्टी से तो बेदखल कर ही दिया गया है अब वह कुछ भी करे आरजडी को प्राब्लम क्यों हो रहा है जी हाँ तो दानश रिजवान साफ कहते नजर आए कि आरजडी को क्यों प्राब्लम हो रहा है जब तेश परताप यादब को पार्टी से निकाल ही दिया गया है शिवानन्तिवारी पर भी दानरस रिजवान काफी हमला बोलते नजर आए हैं जीतनाम मांजी के फार्टी के प्रवक्ता हैं दानरस रिजवान उनका बड़ा बयान कह सकते हैं कि सामने आया है क्या कुछ कह रहा है दानिश सुनेजे देखे अगर तेजप्रताप यादो जी ने किसी कैंडिडेट का समर्थन कर दिया है तो इससे राष्टी जनतादल के नेता हाय तो बड़ क्यों मचा रहे हैं पहले से ही शिवानन्तिवारी जी ने असपश लहजे में कहा है कि तेजप्रताप यादो जी को निश्काशित कर दिया गया है ये शिवानन्तिवारी वही शिवानन्तिवारी है जोने लालू प्रिशाद यादो जी को सजा दिलवाने में अहम भूबिका निभाई है अब ये तैय कर रहे हैं कि राज़त में यादो का बेटा रहेगा कि नहीं रहेगा राज़त में यादो जाती के नेता रहेंगे कि नहीं रहेंगे तो फिर भगवान ही मालिक है देखी राष्ट्री जन्तादल रीड विहीन पार्टी हो चकी है जहां लालू पिशाद यादोजी के जो वारिस हैं असली उत्तकर उत्रादिकारी हैं उनको भी बेदखल किया जा रहा है तो सुन लिए आपने तेश प्रताप यादब के बगावती तेवर की वजह से लगातार लालू परिवार और आरजडी पार्टी पर हमला बोला जा रहा है निताओं की प्रतिकिरिया लगातार सामने आ रही है कहते हैं कि परिवार की जो लडाई है सड़क पड़ा गई है अगर आपको ये ख़बर उच्छी लगी हो तो हमारे चनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा फेस्ट पेज को भी लाइक पर फॉलू कीजेगा धैने बाद